आज हम इस वीडियो में बात करेंगे कि IGNOU में कैसे assignment को आप Submit करें अगर आप रांची के किसी भी कॉलेज में Study Centre रखे हैं या आपने एडमिशन रांची में लिया है, रांची जो कि झारखंड की राजधानी है। तो सबसे पहले assignment बनाने के लिए आपको क्या करना है कि आपको एक जिस्ता पेपर लेना है, इसे जिस्ता पेपर कहते हैं, दोनों तरफ लाइनिंग होती है। आपको जिस्ता पेपर लेना है और जिस्ता पेपर को लेके इसमें आपको क्वेश्चन वाइज आंसर लिखना है। जो भी assignment होंगे, assignment जिसमें कि लगभग 10 से 14 क्वेश्चन होते हैं और सभी का आपको आंसर देना होता है। अब ये कैसे जमा होता है और कहाँ इसे जमा करें इसके बारे में बताएंगे। चूंकि मैं IGNOU का पहले भी स्टूडेंट रहा हूं और इस बार मैं DHNE programme यानी diploma in nutrition and health education में एडमिशन लिया हूं, तो assignment Submit करने से पहले मैंने सोचा कि आप लोग को भी बता दें, क्योंकि जब पहली बार मैंने यहाँ एडमिशन लिया था तो मुझे भी काफ़ी दिक्कतों का सामना करना पड़ा था। तो आज मैं आपको बताता हूँ कि कैसे इसको बनाना है और Submit करना है। पहले आप एक जिस्ता पेपर लेंगे, जिस्ता पेपर को अच्छी तरह मोड़ लेंगे जैसे मैंने मोड़ा है। मैंने बीच से 10 पेज ले लेता हूं ताकि ये आराम से खुल सके। देख सकते हैं आप लोग किस तरह मैंने लिखा है, ये पूरी बुक की तरह है। बाद में बनने के बाद मैंने क्या किया है कि इसके बीचों बीच सिलाई कर दिया है। मैं आपको दिखाता हूं, इसके बीच आप देख सकते हैं यहाँ सिलाई किया हुआ है। बीचों बीच सिलाई करने से यह पूरी बुक की तरह दिखता है। ये जब आप बना लेंगे यानी सारे क्वेश्चन लिख लेंगे, इसके बाद आपको क्या करना है, इसके बाद ये फ्रंट पेज जो कि आपको Study Centre में मिल जाएगा। मेरा Study Centre तो मारवाड़ी कॉलेज है, आपका Study Centre जो भी है रांची में, वहां आप जाएंगे तो आप या वहां के बाहर जो भी जेरोक्स वाली दुकान है वहां आपको ये मिल जाएगा। ये फ्रंट पेज होता है, कवर पेज, इसमें प्रोग्राम, सारे चीज, इनरोलमेंट नंबर, आपका नाम, एड्रेस, सारे चीज लिखने का दिया हुआ रहता है। ये क्या करना है, अब आपको कैसे बनाना है तो देख लेंगे। सबसे पहले आपको ऊपर में स्टेपल करना है ये पेज, जो फ्रंट वाला पेज है ये आपको स्टेपल करना है। फिर आप जब खोलेंगे तो आपको यहाँ पे क्वेश्चन, क्वेश्चन ये आपको लगाना है। देख सकते हैं आप, क्वेश्चन एक पेज का है, फिर दूसरे पेज का है। क्वेश्चन लगाने के बाद आपका यहां से आंसर स्टार्ट होगा। ऊपर भी आप नाम लिख सकते हैं जिस तरह मैंने लिखा है। उसके बाद आपका यहां से assignment स्टार्ट होगा। ये एक assignment बन गया हुआ है, बनाया हुआ assignment है। देखिए ये assignment में सारी चीज लिखने के बाद फ्रंट पेपर आपको क्या करना है कि एक एक आपको इस तरह का, एक इस तरह का लिफाफा लेना है ताकि ये इसके अंदर आ सके। आप देख रहे हैं यहाँ पे कवर हो जा रहा है। इस तरह का लिफाफा लेना है। लिफाफा में यहाँ आपको एड्रेस लिखने होंगे, टिकट लगाने होंगे। किस तरह मैं आपको दिखाता हूं, देखिए इस तरह, इस तरह जिस तरह मैंने यहाँ अपना एड्रेस लिखा है, यहाँ टिकट लगाया है, इस तरह आपको टिकट लगाना है और एड्रेस लिखना है। इस तरह आपको अपना नाम, अ, नाम पता लिख के स्टाम्प लगा के आपको अपने फाइल दिखाता हूं मैं आपको, इस तरह रख के यहाँ स्टेपलर लगा के आपको अपने Study Centre में जमा कर देना है। बस यही प्रोसेस है। अब ऐसा क्यों है कि ये इसके साथ ही लिफाफा देना पड़ता है? क्योंकि जब, जब IGNOU यूनिवर्सिटी वाले क्या करते हैं, जब आपका इस कॉपी को चेक कर लिया जाता है तो इसी के अंदर डाल के और आपके पते पे फिर आपको रिटर्न घर में मिल जाएगा। जैसा कि आप देख सकते हैं, मैंने पहले भी IGNOU से पढ़ाई की हुई है, तो आप देखिए यहाँ इस तरह ये मेरा चेक किया हुआ है। अब किन्हीं को लगता है कि इस तरह बनाने से कितने नंबर मिलेंगे, तो आप यहाँ देख सकते हैं ये मेरा चेक किया हुआ है, जिसमें कि आप मार्क्स देख लीजिए, 80 मार्क्स, 100 में मुझे 80 मार्क्स मिले। इसी तरह का मैंने बनाया था, आप देख सकते हैं यहाँ क्वेश्चन चिपकाया था, ये मैंने बनाया था, आप देख सकते हैं। इससे अच्छा भी आप बना सकते हैं, पर जैसा मैंने बनाया था उसके एक्सपीरियंस पे मैं बता रहा हूं। ये बनाने से मुझे 80 मार्क्स मिले थे और इसी में उन्होंने मुझे भेज दिया था, ये मेरे एड्रेस में ये चलाया था। आप जितनी भी कॉपी Submit करेंगे लगभग कॉपी आपके यही एड्रेस में आ जाएगी। इसलिए वो क्या कर, क्या करते हैं कि लिफाफा में आपका एड्रेस और टिकट लगा के इस जमा लेते हैं, ताकि उनको कुछ मेहनत नहीं करना पड़ता है, बस वो कॉपी को इसमें डालते हैं और पोस्ट कर देते हैं। तो और एक बात ध्यान देने वाली बात है कि आप जब इसे बनाते हैं जिस्ता में, और अगर आप पेज को अलग-अलग करके बनाते हैं, सपोज कीजिए कि आपने पेज को एक-एक करके अलग, मान लीजिए आपका पेज और आपको लिखना है तो आप पेज को अलग करके बनाते हैं, तो बहुत सारे लोग इस जगह पे स्टेपलर कर देते हैं। आप देख सकते हैं यहाँ पे स्टेपलर कर दिया जाता है। तो जब आप यहाँ स्टेपलर करेंगे तो आपको ध्यान देना है, जब आप कॉपी खोलेंगे तो क्या होगा कि कॉपी वहां से मुड़ा रहेगा, यहां से मुड़ा रहेगा, ये पूरी तरह नहीं खुलेगा, यहां मुड़ा रहेगा। तो यहां आपको हमेशा मार्जिन लेना है, इस तरफ भी लेना है, इस तरफ भी। आप देख सकते हैं दोनों तरफ मार्जिन लिया हुआ है, ताकि ऐसा ना हो कि आप जो क्वेश्चन नंबर आपने यहां डाला है कि एक वही नहीं दिखे, उसका जो आंसर है वही नहीं दिखे, ये आपको ध्यान देना है। ये सब थोड़ा problem आता है। दूसरी बात, आपने जो भी Course लिया है उसमें अगर 3 सब्जेक्ट है तो 3 assignment होंगे, 4 है तो 4 होंगे। जैसे मैंने, अ, मेरे 3 assignment है, तो जैसे DHNE 1, DHNE 3, DHNE 2, 1 2 3, ये तीनों assignment मैंने बना लिया है।
अब रहा सवाल कि कैसे बनाया, तो जो भी क्वेश्चन था आप ये डाउनलोड कर सकते हैं उनके वेबसाइट में, assignment में आप जाके ये डाउनलोड कर सकते हैं। जो भी क्वेश्चन है सभी के आंसर आपको बुक में मिल जाएंगे। आपको कहीं भी अलग से जाके नहीं खरीदना है, आपको कहीं भी इसके लिए अलग बुक खरीदने की आवश्यकता नहीं है। आपके जो भी जो भी यहाँ पे क्वेश्चन है सभी के आंसर आपके बुक में दिए हुए हैं। और हाँ, मेरी एक्सपीरियंस के आधार पे आप अगर आपने पूरी बुक नहीं भी पढ़ा है तो इसे आप आराम से लिख सकते हैं। कैसे? तो आप ध्यान दीजिएगा कि पहले का जो भी क्वेश्चन है ये आपको पहले ही चैप्टर में मिल जाएगा। जैसे जैसे आप आगे पढ़ेंगे दूसरा क्वेश्चन आप बनाएंगे तो ये दूसरा चैप्टर में होगा। जिस प्रकार क्वेश्चन आगे बढ़ेगा आपको चैप्टर वाइज आगे बढ़ते जाना है। और इसी प्रकार आपको सभी का आंसर इसमें मिल जाएगा। कोई भी क्वेश्चन ऐसे नहीं होंगे जिनके आंसर बुक में नहीं है, तो आप आसानी से बना सकते हैं। आपको कहीं से बुक, नया बुक या कोई चीज लेने की आवश्यकता नहीं है अगर आपके पास बुक है तो। तो assignment से लेकर अगर किन्हीं को भी problem है, जिन्होंने अपना एडमिशन ranchi रीजन में लिया है, तो वो हमें कमेंट कर सकते हैं। अगर जितना हो सके मैं उनका समाधान करूंगा। तब तक के लिए धन्यवाद।